हलो फ्रेंड्स स्वागत आपका हमारे चैनल सिविल मंत्रा में दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने यहाँ पे आपको पता चलाओगा कि क्यमिली पोस्ट में एक को क्वेश्चन डाला था कि हम नखुन काड़ने के लिए नेल कटर या नेल क्लिपर का यूज करते हैं इसमें किस या किस रड़ी का उत्तोलक मिन्स लीवर यूज होता है तो हमारे बहुत सारे साथियों ने लगभग यहाँ पर हमारे पास 136 स्टुडेंट के यहाँ पर हमारे पास वोटिंग आई है जिसमें बहुत सारे स्टुडेंट ने बोला है कि यह फ्रस्ट क्लास लीवर है कुछ कुछ लोगों ने बोला कुछ साथी ने बोला कि सिकेंड क्लास लीवर है कुछ ने सिंपन लीवर बोला कुछ लोगों ने कहा कि कंपाउंड लीवर है कुछ लोगों ने कहा कि थर्ड क्लास लीवर है तो दोस्तों इतने क्वेश्चन देख करके इतने एक ही क्वेश्चन के इतने answer देखकर के मुझे कुछ doubt हुआ कि कहीं ने कहीं हमारे साथियों के कहीं ने कहीं doubt है उनका concept clear नहीं है लिवर को ले करके दोस्तो इससे पहले मैंने वीडियो डाला था आपको पता होगा आप जाएंगे search करेंगे you type of liver में तो आपको वीडियो मिल जाएगा लगभग 75 के हो चुके हैं आप उसके पर देखिए तो वहां पर आप आप concept clear करेंगे कि लिवर किन्ने प्रकार के होते हैं बाकि दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हम जो नेल कटर यूज करते हैं उसमें काउन काउन से लिवर क्या लिवर है किस टाइप के लिवर में आता है दोस्तों उम्मीद करते हो हमारे बहुत सारे साथ ही लगभग यहां पर बात करें तो यहां पर 70% स्टूडेंट हम बोले हैं कि यह first class लिवर है नेल कटर दोस्तों first class लिवर है लेकिन क्या है रियल में ऐसा है हमें पता है दोस्तों कि आपने क्या किया है कि आपने कहीं नेट पर सर्च किया है यहां पर बहुत कम इस्टूडेंट ने इस पर वोटिंग किये और आगे बात करेंगे दोस्तों जा दिया आप कहीं और सर्च करेंगे तो यहां पर आपको मिलेगा कि nail cutter is nail cutter is a third class liver तो आपको brainally का website है वहां से आपको answer मिलेगा कि नहीं यह first class का liver है तो दोस्तुई है क्या हो क्या रहा है यह कौन से liver है और हमने तहां पर आप net search करेंगे कहीं पर दिखे गई नहीं कि यह first class का liver है कहीं भी नहीं दिखेगा लेकिन student हमारे answer क्यों दिये किस परकार से answer दिये आई हम इसको एक demonstrate करके आपको nail cutter की सहाजता से आपको बैदाएंगे कि यह किस परकार का liver है तो साथी मैं इस वीडियो को आगे बढ़ा हूँ उससे पहले मैं आपको थोड़ा clear कर देता हूँ कि कौन से liver के उसमें क्या विसेश्था होती है उसका concept क्या है दोस्तों मैं जब यह वाला वीडियो बना रहा था आपको ट्रिक बताया FWP फर फलक्रम, डबलू फर वर्क या फिर लोड जिसको बोलते हैं इफर एफर मलब की FWP एफर यदि हमारा फलक्रम बीच में होगा तो वह हमारा फैस्ट लिवर होगा डबलू मलब की लोड जिसको हम डिनोड करते हैं यदि डबलू लोड हमारा बीच में एपलाई कर हो रहा है तो वहाँ हम सेकंड क्लास लिवर यूज करेंगे और यदि हमारा FWP जो है बीच में होगा तो उसको हम स्थर्ड क्लास लिवर बोलते हैं तो यह हमारा कांसेप्ट है दोस्तो यदि आप ना देख रहे हो कि आप इस फोटो में एक बार देख सकते हैं आपको यहां पर क्लियर हो जाएगा कुछ इस परकार से लगते हैं और यहां पे हम क्या करते हैं एफर्ट को अप्लाई करते यहं यहां प्शेट करते हैं और जिस कार को हम लह रहे हैं वह हमारा किस향 काड़ देते हैं और यह हमारा अजय आता है क्या है यह पर दुझते होंगे कि fulcrum किया यह लेकिन आज़ आई कोई confusion नहीं होगा कि प्या इस वीडियो को पूरा अंतर तक देखें साथियों इसको एक एक पार्ड को कि विकाज यह है कि यह ना तो फर्ट क्लास लिवर है ना तो थर्ड क्लास लिवर है यह इसमें अलग-अलग लिवर यूज हुए है दो पार्ट में आए देखते हैं कैसे यह इसको निकाल दे यह देखी यहाँ पे फलक्रम लगा हो यही फलक्रम यूज होता है आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि इसको हम यहाँ पे निकाल सकते हैं भी इस पकार से आप इसको निकाल लिए थोड़ा सा आप देख पा रहे होंगे कि हमने इस पे तीन करते हैं और बीच में यह हमारा क्या होता है फिक्स होता है इस पिन की सायता से हमारा फिक्स होता है इसको हम फलक्रम बोल सकते हैं और इसकी सायता से हम क्या करते हैं यह बीच वाला जो पार्ट है वो नीचे होता है मनलब कि यहां पर आप देखेंगे कि यह हमारा जो लोड है वो नीचे है यह हम यहाँ पर fix है यह हमारा effort हो रहा है बीच में क्या हम load के द्वारा जो हमारा नीचे वाला part है उसको हम मूँ कराने कोशिस करते है इसकी साहता से ति हमारा load हो गया बीच में ति हमारा क्या हो गया second class liver हो नहीं FWP यहाँ पर W के और लोड के बीच में effort X side है और falcrum यह तो आप इसको समझ सकते हैं अब क्या होता है कि आप हम आए दूसरे वाले part को analysis करते हैं क्या है यह हम यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे कि यह कुछ इस प्रकार से होती है stocks प्रेस करते हैं कहींने कहीं साथा से यह हम यहाँ पर force लगाते हैं और इसको कुछ इस प्रकार से हम इसको दबाने की कोसिस करते हैं तो आप देखें इसमें हम क्या कर रहे है effort कहां लगा रहे है बीच में जैसे आप जानते होंगे obtag चिम्टा हमारा आता है third class liver में तो यहाँ पर देख पारोंगे यह कुछ third class का liver है क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर effort apply कर रहे हैं तीस पकार से हमारा nail यहाँ पर work होता है तो यहाँ पर हमारा third class liver यह बनता है तो अब क्या हुआ सत्यों इसको जो हम यहाँ पर भी फोर्स लगाएंगे इस हैंड से वो क्या होगा कि बहुत ज्यादा एफर्ट लगानी पड़ेगी इसको इजी करने के लिए हमको एक सेकेंड क्लास लिवर यूज करना पड़ता है इसके ऊपर तो यदि मैं आगे जवड़ूं तो आपको पता चल गया होगा कि हमारा कौन सा है सेकेंड क्लास लिवर और यह हमारा है थर्ड क्लास लिवर और हम इसको कुछ इस परकार से अटाइज कर देते हैं सिस्टम को ताकि हमारा यहाँ पर यह बन पाए अब आईए फिर सुरू कर द छो पकार है और यूज करते हैं लिवर तो इस परकार को रहता है यह हमारा कामपाउंड लिवर आयए हम इसको फिसकार देते हैं कुछ स्कौरिकार से थाकि आजए यह क। आज दोस्तों इसका मेFlow क्या समझना आ गया हम यहाँ से एफर्ट किया फ्रेक रिफर्ड बना दिया क्याँ अब यह बन गया हमारा पूर प्ला चॉआ हमारा यूश होने लगा नेल कटा इस पकार से हम काम करतेियों फिरता हुआ हम आपके क्लियर हो गया होगा यदि आप और सर्च करते गूगल पे तो आप जाते विकिपीडिया पढ़ते तो वहाँ पर सीधे सीधे बताया गया है वहाँ इस फिगर साथ से बता दिया गया है आपको कि यह क्या है कंपाउंड लिवर है तो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही आप पता जल गया होगे कि नेल कट किस प्रकार का लिवर है यदि आपको अभी कोई डाउड नीचे कमेंड बाक्स में लिखिए यदि आप क्लियर हो गया है तब भी हमको बताईए कि आप आगे आप गलती नहीं करेंगे थैंक्यू दूस्वातियों जैहिं कि करेंदे आप यदि आपको प्रमेश आप और बा का लाए बं खि魚 आपको घ्याए क् और दए घृटर है झाल झाल